हे दोस्तों तो चलिए बात करते हैं Apple iOS 18 के बारे में। तो यहाँ पे iOS 18 जो है ये WWDC में इसके सारे स्पेसिफिकेशंस क्या नया आने वाला है, इसका बीटा वर्जन सब कुछ आ चुका है। इसका बीटा वर्जन चाहे तो आप भी डाउनलोड करके चेक कर सकते हो, पर मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ क्योंकि ये बीटा वर्जन है एंड आपके डिवाइस का पुंगी भी बच सकता है, आपका बैटरी हेल्थ खत्म भी हो सकता है। तो यहाँ पे video देखो और क्या क्या स्पेसिफिकेशन है, features आया है, एक्चुअली में क्या क्या features आया है वो सब जानो एंड अपने आत्मतृप्त उपलब्ध करो। खैर ज़्यादा ही हिंदी हो गया। तो यहाँ पे सबसे पहले इंट्रो झाड़ लेते हैं। Hello everyone, welcome to DP, मैं हूँ आप लोगों का दोस्त प्रणव। उसके बाद बात करते हैं कि सबसे पहला वाला पॉइंट गाइस, Android में ना यहाँ पे सच्चाई के बारे में बात करेंगे। मैं तो कोई Apple फ़ैन बॉय हूँ नहीं, बस एक iOS मर मर के गाइस खरीदा, किडनी विडनी बेच के कि हाँ आप लोगों को iOS का अपडेट्स दे सकूँ, वरना कई लोग कमेंट में बोलते हैं भाई तेरे पास iOS नहीं है तो बात कैसे कर रहा है। तो खैर जो भी हो, तो यहाँ पे सबसे पहला वाला जो पॉइंट है वहाँ पे आप लोग होम स्क्रीन को कस्टमाइज कर सकते हो, ऐप्स को ना किसी भी कॉर्नर में मूव कर सकते हो। जैसे कि आप लोग देख सकते हो कि iOS जो 17 पॉइंट जो है इस, इस वाले में लास्ट अपडेट में यहाँ पे आप नहीं कर सकते, ये यहाँ पड़ा रहेगा। नेक्स्ट जो ऐप्स है वो अपने अपनी जगह में पड़ा रहेगा, जिसे हम लोग अपने हिसाब से मूव नहीं कर सकते, बिल्कुल भी कस्टमाइज नहीं कर सकते। पर iOS 18 में ऐप्स का कलर चेंज, ऐप्स का शेप चेंज, यहाँ पे ऐप्स का पोजीशन चेंज, सब कुछ कर सकते हैं। कंट्रोल सेंटर भी मॉडिफाई कर सकते हैं। In fact third party apps, third party apps का यहाँ पे कोई फ़ायदा है नहीं, खैर जो भी हो वो यूरोपियन यूनियन में हो रखा है, वहाँ के कंट्रीज़ में हो रखा है, हमारे यहाँ पे कोई फ़ायदा है नहीं। एंड इस बार जो है Apple में विजेस भी जो है, विजेस जो होता है वो भी हम लोग रीशेप रीडिज़ाइन कर सकते हैं। ये वाला features जो है, ये नेक्स्ट वाला नंबर टू वाला, ये भी Android में कई साल से है। लॉक ऐप्स एंड यहाँ पे जो है हाइड ऐप्स जो है, सर्टन ऐप्स हाइड, ये ऑप्शन भी आ चुका है। आपका जो फेस आईडी है, फेस आईडी लेकर ऐप्स मतलब अनलॉक कर सकते हो एंड कुछ स्पेसिफिक ऐप्स को जो है आप हाइड भी कर सकते हो। तो iOS वाला ये देखे कौन सा बड़ा तीर मार लिया गाइस। Android वाले आप कमेंट में बोलो, मैं मैं कुछ नहीं सुनना चाहता, मैं कमेंट बॉक्स में वॉर देखना चाहता हूँ।
जय महाराष्ट्र।
चलते हैं नेक्स्ट वाले पॉइंट की तरफ। गाइस iOS 18 में ना आप फोटोज को ग्रुप कर सकते हो, शेड्यूल टाइप का कर सकते हो, कीवर्ड से आप सर्च भी कर सकते हो। जैसे कि आप किसी भी फोटोज में, अब आप बाइक का बाइक पे बैठे हुए फोटोज यहाँ पे लिखते हो बाइक विथ फोटोज या फिर समथिंग, तो आपको वो सारे फोटोज देखने को मिल जाएगा। फेसेस के अकॉर्डिंग, पीपल्स के अकॉर्डिंग जो है वो फोटोज आपके गैलरी में, आपके फोटोज में जो है रिग्रुप होगा, ग्रुप्स होगा, ऑर्गेनाइज होगा। तो ये सारे तो गूगल फोटोज में भाई कई मतलब आज़ादी के पहले से है।
अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है।
तो यहाँ पे इस बार आप लोग अपना पासवर्ड, इंपॉर्टेंट ज़रूरी पासवर्ड, वो सब कुछ पासवर्ड मैनेजर नाम करके आया है, iOS सिक्योर है, तो पासवर्ड मैनेजर अगर iOS में रहता है तो ठीक है गाइस, मेरे हिसाब से अच्छा चीज़ है। आप शेड्यूल मैसेज कर सकते हो। सपोज आपका चार चार बंदी है दोस्त। आप चारों को बच्चे में विश करना चाहते हो, एक भी मिस नहीं करना चाहते। आप चारों को फुर्सत में बैठ के ना ऐसे शेड्यूल कर दिया, इस डेट में इस टाइम पे बर्थडे विश हो जाएगा, तो चारों के पास एकदम बरोबर टेक्स्ट चला जाएगा। ठीक है लॉन्डो ना, सुन लिए, अब फ़ायदा उठा।
तू तो राम निकला रे, देव मानुस निकला।
गेमर्स के लिए एक नया feature यहाँ पे गेम मोड आ गया है। एंड गेम मोड में यहाँ पे क्या चेंज हुआ पता नहीं, Android में भी है वही जो होता है वैसा ही कुछ है। नोटिफिकेशन ब्लॉक, कॉल ब्लॉक, ये सब कुछ, थोड़ा एफपीएस शायद दिखा दे या फिर जो है बाकी थोड़ा और बूस्ट कर दे, ये सब कर देगा। एंड ये वाला जो feature है, ये feature भी Android में कई सालों से है। वो क्या है? वो है call recording and T nine dialer. Guys मैं वन प्लस का एक वन प्लस सेवन करके मेरे पास एक डिवाइस है, अगर किसी के पास होगा तो कमेंट में बोलना। यहाँ पे बिना किसी अलर्ट दिए कॉल रिकॉर्ड हो रहा है और मैं ये सदियों से 2020 से करता आ रहा हूँ गाइस, तो मेरे लिए ये कोई एक्साइटिंग feature नहीं है। टी नाइन डायलर ये भी है Android में, हाँ, पर अभी क्या है कि कॉल रिकॉर्डिंग के लिए ना दूसरा वाला फ़ोन कैरी नहीं करना पड़ेगा, ये iPhone में ही कॉल रिकॉर्ड हो जाएगा। तो मज़े ही मज़े, सामने वाला बोलो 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 और बोलो, जो बोलना है बोलो, तू बोल, मैं रिकॉर्ड कर रहा। हम्म, जो लोग अखियों से गोली मारते हैं, आंखों से कंट्रोल करना चाहते हो सब कुछ, उन लोगों के लिए सब कुछ का तो पता नहीं, पर आंखों से आप अपने iPhone को कंट्रोल ज़रूर कर पाओगे दोस्त। ये स्पेशली मैं अपने मित्रों के लिए नहीं, मित्रानियों के लिए बोल रहा हूँ। आंखों से गोली मारते रहो अपने iPhone में। और एक और feature आया है जो है एआई, अर्थात आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस नहीं, Apple इंटेलिजेंस, और जो सिर्फ और सिर्फ एक्सक्लूसिव है iPhone 15 Pro and iPhone 15 Pro Max के लिए। तो इसके बारे में मैं बात ही नहीं करूंगा, खैर जो भी हो जाए मैं बात नहीं करूंगा, भाड़ में जाइए features.
क्या बताऊंगा।
जिन लोगों के पास है वो लोग गाइज, उन लोगों को पता है। और भाई बाकी यहाँ पे जितने भी वो एस ट्वेंटी फोर अल्ट्रा में, एस ट्वेंटी फोर में, गूगल पिक्सल में जो ए आई है वही सेम ए आई है, वही सेम काम ही करता है। ऊपर से डेटा शेयर जो है वो सीरी के साथ चैट जीपीटी मिलके करेगा, डेटा भेजता रहेगा चैट जीपीटी में, उसका रिस्पॉन्सिबिलिटी Apple नहीं लेगा। तो बस दोस्तों आज की video यहीं तक खत्म करते। आपको अगर मेरे इस अंदाज में वीडियोस देखना पसंद है, ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक्स में video देखना पसंद है, तो डेफिनेटली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटा बजाओ एंड video को लाइक करो। और comment में अगर आपको मेरे को कुछ भी बोलना है, अच्छा अच्छा बोलना ना गाइस, तो comment में बोलो। एंड इस video को शेयर कर दो अपने iOS लवर को, ताकि वो मेरे को गाली ना दे, बस थोड़ा मजा लूट ले। धन्यवाद।